हाई आज मैं आपके लाआ हूं एस batch 7 में से चप्र númbar 4xico जिसमें हम देखेंगे की एभस को कैसे थे देसे मं करफ किया जाता है और फ्रैक्शन को कैसे डेसिमा अपत किया जाता है तो चलिए हम स्टार्ट पते हैं पहले एक्साइज यह रही है आपके पास question नमर देखिए यह है exercise वो रहे हैं इसमें question नमर फास्ट लिखाया convert the following into fraction in the lowest term हमें इनको पहले fraction में convert करना है फिर जाके इसके lowest term में lowest term में इसको मेलब कहने के मतलब solve करना है या simplify करना है ठीक है उसके बाद convert into decimals में करना है ठीक है तो चलिए फिर इसके alternate sums मैं solve करूंगा चले start करते हैं ठीक है मैंने question को पहले यहां पर लिख दिया है जैसे आपके पास पहला दिया हुआ है देखिए 3.75 यह दिया हुआ है आपको इसको convert करना है तो एक चीज़ आप इसमें देखेगा कि point के बाद point के बाद यहां कितने numbers है सबसे पहले आपको यह देखना अगर convert करना है देखिए यहां पर two places है दो places है तो मैं क्या करूंगा इसको एक तरीका तो यह है कि hundred से numerator में multiply करो और hundred से denominator multiply क्योंकि decimal के बाद डो places है अगर तीन होते अगर मालीजी एक डिजिट और होता है यहां पर suppose one होता तो आप किस से multiply करते है thousand से multiply करते है अगर four होते है माल अगर यहां पर लिखा होता 7516 अगर कोई भी नमब लिखा होता तो किस से multiply करता फिर 10,000 से multiply करता है तो अभी मैं किस से करूँगा hundred से करूँगा क्योंकि दो places है या आप सीधे सीधे ऐसे लिख सकते है 375 upon क्या हो गया hundred ऐसे भी लिख सकते है ठीक हो गया जो ओलरी करना चाता है ठीक है यहां से point हटाया और यहां दो zero बढ़ा दिये कुछ लोग ऐसे भी लिखते है कि यहां से point हटाया और उतने ही zero नीचे बढ़ा दिये तो उपर क्या आ जाएगा तो यह आ जाएगा आपके पास 375 upon कितना हो जाएगा hundred ठीक है क्योंकि यह दो zero ने यह दो points को क्या करेंगे तो point हट जाएगा ठीक है अगर किसी को multiply करने में problem है तो ऐसे देख सकता है जैसे यह क्या है 375.75 है into कितना है into sorry hundred है तो यह आपके पास आजाएगा अगर आप multiply करेंगे 375 यह आजाएगा double zero अगर आप इसको multiply करेंगे इससे तो यह आएगा अब आप point count करेंगे यहां से यहां से point count करेंगे कितना है दो places है तो दो places के बाद क्या लगा देंगे point लगा देंगे यह तब ऐसे आया ठीक है तो इन points के बाद zeros की कोई value है नहीं तो मैंने इसको ऐसे लिख दिया तो अगर आप इसको cancel out करेंगे तो यह 25 से cancel हो जाएगा 25 forza और यह 25 से cancel होगा 15 time तो यह इसका lowest form है यह इसका answer हो गया ठीक है चले फर यह next देख लेते हैं यह आपके बाद 0.5 तो 0.5 में एक ही है तो मैं इसको कैसे लिखूँ 0.5 multiply by 10 numerator और 10 denominator आप सीधे भी लिख सकते हैं 5 upon 10 तो भी आपके पाद क्या मिलेगा यही time मिलेगा ठीक है तो यह आपके पाद कितना मिल आपता यहां देखिए फिर कितना है 0.65 तो आप कहा लिखिए 0.65 into कहा लिख लीजिए 100 upon कितना हो गया 100 क्यूंकि decimal के बाद 2 places है या फिर आप इसे कहले से 65 upon 100 भी लिख सकते हैं डारेक्ट अगर ऐसे यह आप यह लट टम शॉट करना चाहें तो जाएक यह भी लिख सकते है तो आपके बाद कितना मिलेगा 65 upon 100 ठीक है अगर डाउट है तो वो ऐसे भी मल्टिप्लाइ कर लेगा अगर किसी को डाउट है 65 into कितना है 100 ठीक है तो यह आ जाएगा आपके बाद 65 00 decimal places कितने point के बाद है 2 point के बाद है तो यह लगा दिया तो वो ऐसे भी समझ सकता है ठीक हो गया चलिए next देख लेते हैं फिर आपके बास कहा है 0.085 है तो देखें तीन प्लेसे हैं तीन है यहां पर तो क्या करूंगा 0.085 into कितना 1000 ठीक है into कितना 1000 या कैसे मैंने कहा था आपको 85 upon कितना लिख सकते हैं 1000 लिख सकते हैं डारेक्ट या अगर आपको 0.85 को किस से multiply करना ह है 1000 से multiply करना है तो आपके पाग कितना आ जाएगा कितना जाएगा सब्सक्राइब यहां पर मैंने को 0 मिस्प्लेस कर दिया है ठीक है तो यह आ जाएगा आपके पास 85 एक दो तीन ठीक है यहां से count करीगा कितने 0 हैं 30 हैं तो आपको आपको कितना में लेगा 85 upon ऐसे भी कर सकत सब्सक्राइब करना है तो इसको एक तरीका तो यह है कि आप पहले मिक्स फ्रेक्शन को फ्रेक्शन में कनवर्ट कर लें फिर डिवाइट कर लें ठीक है यह कितना हो गया फाइब टूजा 10 ठीक है 10 प्लस कितना हो गया 414 upon 5 ठीक है या ठीक है अब आप डिवाइट करेंगे तो यह आपके पास आएगा 2.8 आएगा देखे अगर दूसरा तरीका यह तो ही ना तू है तो मैं इसके बाद क्या करना खाली मैं इसको सॉल्व कर लेता हूँ खाली मैं इसको सॉल्व करता हूँ और पॉइंट लगा यह जीरो बढ़ाईए 4 यह कितना हो जाएगा 8 ठीक है कितना हो गया 40 हुआ तो अब आपके बाद कितना आगया 2 तो पहले सही था आपके पास प्लस इसको सॉल्व करके कितना है 0.8 तो कितना आगया 2.8 अगया यहां पे तो सिंपल हो गया देखे मैं आभी आपको उपर बत यहां देखे यहां कितना हैą 1,2,3,4 है 1,2,3,4 है यहांसे तो 4 पलेस काउंट कीजिए 2 तो यह बस्त so Tom Hatton, रहे तो कितने हो जाएंगे तो 7,300 ठीक है फुर फ्रेस आगे ना लाट सागए लाट एक दो थीन 4 छव,श,वह बस्त, बस्स'll काउंट, इसंपल नगए तो इस इसी बता दूँं ठीक है यह यह पोर डिवाइड नहीं होता देखिये पहले जीरो लगाईए फिर पॉइंट बढ़ाईए जीरो बढ़ाईए ठीक है यह कितना चल जाएगा सेवन फोजा ठीक है तो यह हो गया सेवन फोजा-28 आयाँ अब इसको सब्ट्राइक करें कितना मिल टू मिला ठीक है पॉइंट है तो जीरो बढ़ाई यह फिर यह कितना हो गया फॉर फाइब जा ट्वेंटी तो देखिए वह यह आया ठीक है वह दू पहला मेथड इसको गनवर्ट करते हैं फाइव वोल से वैन अपॉन एट वह फाइव को क्या करिए एट से मिल्टिप्लाई एट को फाइब से मिल्टिप्लाई करिए और इसमें से मिल्ट कर दीजिए या दूसरा तरहिका मैं खाली सेविन अपॉन एट को सौल कर देता हूं चलो यहां पर डिवाइड कर देता हूं मैं आपके लिए ठीक है डिवाइड नहीं होता तो पहले जीरो लगया क्योंकि जो पॉइंट लगा हुआ है जीरो बढ़ा दीजिए तो कितने बार जाएगा 870 56 ठीक हो गया सब्ट्रेक कीजिए कितने बार जाएगा 850 40 तो आपको कितना मिला 0.875 तो आंसर आपके बार कितना मिला 5.0 अगर आप इसको एड करेंगे तो कैसे मिला देखिए 5.000 हो गया 5 रु 875 यह इसका आंसर हो गया ठीक है तो कितना मिला लगा 5.875 ठीक है चले फिर इसके लास देख लेते हैं यह देखिए यह क्या कर रहा है राइड़ डेसिमल प्लेसे लिखना है आपको कितने पॉइंट के बाद कितने प्लेसे हैं कितने डिजिट है इसमें यह बतानी है काली देखिए यहां कितनी है 1,2,3,4 तो आंसर कितना हो गया 4 ठीक है यहां देखिए कितना है पॉइंट के बाद 1,2,3 तो आंसर कितना हो गया 3 ठीक है यहां आपको पतानी कितने प्लेसे हैं यहां वो आंसर हो गया 1 ठीक है चलिए फिर्म अब देखिए इसको आपने क्या जीरो पॉइंट जीरो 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 कितने जीरो जै दो जीरो जै स्वारी दो जीरो जै तो यह आजाएगा फाइव ठीक है यह ऐसे आपको लिखना है ठीक है अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू